येशायाह भविश्वक्ता की पुस्तक अध्याय साथ उठ प्रकाश मान हो, क्योंकि तेरा प्रकाश आ गया है, और यहोवा का तेज तेरे उपर उदय हुआ है, देख, पृत्वी पर तो अंध्यारा, और राज्यराज के लोगों पर तो गोर अंधकार छाया हुआ है, परंतु तेरे उपर यहोवा उदय होगा, और उसका तेज तुछ पर प्रकाश की ओर, राजा तेरी चमक की ओर चलेंगे, अपनी आखे चारो ओर उठा कर देख, वे सब के सब इकटे होकर तेरे पास आ रहे है, तेरा पुत्र तो दूर से आ रहे है, और तेरी पुत्रिया ग चमकेगा, और तेरा रधाय थरथरा जाएगा, और आनंद से भर जाएगा, क्योंकि समुद्र का सब धन और अन्य जातियों की धरसंपति तुझको मिलेगी, तेरे देश में उटों के जुन्द, मिद्यान और एपादेशों की सान्णिया इकटी होगी, शिवा के सब लोग आकर सोना और लोबान भेट लाएगे, और यहोवा का गुनानुवादन आनंद से सुनाएगे, केदार की सब भेडबकरिया इकटी होकर तेरी हो जाएगे, नवायोत के मेंधे तेरी सेवा टहल्प के काम में आएगे, वे मेरे वेदी पर ग्रहन किये जाएगे, और मैं अप पुते होए कबुतरों की नाई चलने आते हैं, निश्चे द्वीप मेरी ही बाट देखेंगे, पहले तो तरशीष के जहाज आएगे, कि तेरे पुतरों को सोने चांदी समेत, तेरे परमिश्वर यहोवा अर्थात इस्राइल के पवित्र के निमित्त दूर से पहुंचाए क्योंकि उसने तुझे शोभायमान किया है, और परदिश लोग तेरी शहर पनहा को उठाएंगे, और उनके राजा तेरी सेवा टहार करेंगे, क्योंकि मैंने क्रोध में आकर तुझे दुख़तों दिया था, परंतु अब तुझसे प्रसन होकर तुझ पर दया करूंगा, और तेरे फाटक सदव खुले रहेंगे, और दिन को न रात को बंद किये जाएगे, जिससे अन्ने जातियों की धनसंपत्ति और उनके राजा बंधुए होकर तेरे पास पहुँचाए जाए, क्योंकि जिस चाति और राज्य के लोग तेरे आधिन न होगे, वहा नश्ट हो जाएगे, लबानों का विभव अर्थात, सनोबर और देवदार और सिधे सिनोबर के पेड़ एक साथ तेरे पास आएगे, ताकि मेरे पवित्र स्थान को शोचोवित करे, और मैं अपने चरनों के स्थान को महिमा दूँगा, और तेरे दुख देने वालों के संतान तेरे पास सिर्ख चुकाये हुए आएंगे, और जिन्होंने तेरा तिरसकार किया था, सब तेरे पावक्षवर गिरकर दंडवत करेंगे, और वे तेरा नाम यहोव का नगर इस्रायल के पवित्र का सियोन रखेंगे, तू तो छोड़ी गई और गुरुनी ठहरी, ऐसा कि कोई इसकी संती, मैं तुझे सदा के घ्यमंड का और पिड़ी-पिड़ी के हर्श का कारण ठाराऊँगा, और तू अन्ने जातियों का दूद भी पी लेगी, हाँ, राजाओं की छातिया चूसेगी, और तू जान लेगी कि मैं यहोवा तेरा उद्धार करता और छुड़ाने व इतल और पत्तर की संती लोहा लाऊंगा, मैं तेरे हकीम को मेल मिलाप और तेरे चौधरियों को धर्म की कसरोटी ठाराऊंगा, फिर कभी तेरे देश में उपदरव की और न तेरे सिवानों की भीतर उत्पात वा अन्धेर की चर्चा सुनाई पड़ेगी, परंतु तू ने फाटको का नाम यश रखेगी, फिर तेरा उजियाला दिन को न सुर्य से होगा, न चंद्रमा के चमतने से, परंतु यहोवा तेरे लिए सदा का उजियाला और तेरा परमिश्वर तेरी शोभा ठैरेगा, तेरा सुर्य फिर कभी अस्त न होगा, और तेरे चंद्रमा की जोती मलिन न होगी, क्योंकि यहोवा तेरी सदव की जोती होगा, और तेरे विलाप के दिन समाप्त हो जाएगे, और तेरे लोग सब के सब धर्मी होंगे, वे देश के अधिकारी सरवदा रहेंगे, वे मेरे लगाय हुए पवधे और मेरे हाथों का काम ठैरेंगे, जिससे मेरी महिमा प्रगट हो, सबसे छोटा एक हजार हो जाएगा, और सबसे नीच एक सामर्थिजाती बन जाएगा, मैं यहवा ठीक समय पर यह सब कुछ शिग्र पूरा करूंगा.